और भाई यार मैं इसको इरिटेशन कहूँ कि यूनाइटेड के रेफरेंस की और अगर उस पर्सपेक्टिव की बात करूँ तो इसको मैं एम्बेरसिंग सिचुएशन कहूँ। अब जो भी इस क्रिस्टियानो रोनाल्डो के रिगार्डिंग हो रहा है या फिर हम फ्रेंकी de Jong के हम किस्से की बात करें, जब हर चीज़ सही जा रही हो ना, जब आपकी टीम का एक मैच आपने देखा और आप उसी मैच के बेसिस पे सातवें आसमान पे हैं, तभी आपको नीचे ले आते हैं। ये कुछ अगर हम ट्रांसफर स्टोरीज़ की अगर हम बात करें। अब कल के एपिसोड में जब मैंने यहाँ पर रोनाल्डो सऊदी वाले स्टोरी को डिस्कवर किया तो एक्चुअली में वो पहली ही वीडियो रिकॉर्ड हो चुकी थी और उसके बाद ये न्यूज़ ब्रेकआउट होती है कि चेल्सी ने भी यहाँ पर एक तरीके से रोनाल्डो को रिजेक्ट ही कर दिया है, क्योंकि सिचुएशन यहाँ पर ये बन रखी थी कि टेड बोली की बात करें, अगर उस पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो वो इस मूव को प्रेफर कर रहे थे। वो चाहते थे कि रोनाल्डो यहाँ पर टीम में आए, लेकिन एक्चुअली में यहाँ पर ज़रूरत से ज़्यादा टूकल का से था। हम पॉडकास्ट में इस चीज़ को एनालाइज कर रहे थे कि सिचुएशन जब ऐसी क्रिएट होगी कि टूकल के आंसर की बारी आएगी तो वहाँ पर उसका वेटेज कितना होगा और वो भी तब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा अगर टूकल ने इसके अगेंस्ट आंसर किया। और यहाँ पर यही चीज़ हुआ कि टूकल ने रोनाल्डो को रिक्रूट करने के अगेंस्ट में आंसर दिया और टॉड बोली ने एक्चुअली में इस चीज़ को एग्री किया कि ठीक है, अगर तेरे को नहीं चाहिए तो यहाँ पर हम क्रिस्टियानो रोनाल्डो के लिए मूव नहीं करेंगे, क्योंकि डेफिनेटली यार अपने आप में बहुत बड़ा मूव होता है। और शायद से I think टूकल के इस डिसीजन को मैं रिस्पेक्ट भी करूंगा और समझ भी पाऊंगा, क्योंकि अगर हम उस पूरे दो रीज़न की हम बात करें ना तो यहाँ पर जो रिपोर्ट्स निकल के आई, अगर हम एथलेटिक की रिपोर्ट्स की हम बात करें तो वहाँ पर तो खैर इस पे ज़्यादा हमको एक्सप्लेन नहीं मिला, लेकिन अगर बाकी रिपोर्ट्स की हम बात करें तो वो यहाँ पर दो रीज़न साइट करते हैं। पहला रीज़न यहाँ पर यह है कि टूकल के मना करने के पीछे सबसे बड़ा रीज़न ये था कि रोनाल्डो को रिक्रूट करना मतलब ये है कि आपको कहीं ना कहीं थोड़ा इंडिविजुअल एस्पेक्ट पे भी ध्यान देना पड़ेगा। अब इसका मतलब ये है कि देखो यार, अभी तुम एक चीज़ मान के चलो कि अपन जब गोट की हम बात करते हैं ना, जब रोनाल्डो मेसी वगैरह की हम बात करते हैं या फिर हम वर्ल्ड क्लास सुपरस्टार्स की हम बात कर रहे हैं, एम्बापे, हालांड, लेवांडोव्स्की, जब हम इन प्लेयर्स की बात कर रहे हैं, अगर ये टीम में नहीं है आर्सेनल, तो वहां पर हम बात करते हैं कि आर्सेनल किस तरीके से परफॉर्म कर रही है। बट हम उस टीम की हम बात करते हैं जिनमें ये सेट ऑफ प्लेयर्स होते हैं, तो हम यहाँ पर टीम की तो बात करते ही हैं, लेकिन डेफिनेटली हम इनके इंडिविजुअल स्टैट्स की हम बात करते हैं। आज के टाइम पे कोई ऐसा बंदा नहीं है जो पीएसजी के पिछले सीजन को गिनाएगा और वहां पर वो मेसी के स्टैट्स को ना गिनाए। कोई ऐसा बंदा नहीं है जो Manchester united के पिछले स्टैट्स को गिनाएगा लेकिन वो वहां पर रोनाल्डो के पिछले सीजन के स्टैट्स को ना गिनाए। लेवांडोव्स्की के साथ सेम सिचुएशन है, किलियन एम्बापे के साथ सेम सिचुएशन है और यहाँ पर बेंजेमा के साथ भी सेम सिचुएशन है। तो डेफिनेटली यहाँ पर टूकल का मानना यह था कि यार रोनाल्डो को रिक्रूट करके कहीं ना कहीं थोड़ा सा मेरे को इंडिविजुअल एस्पेक्ट से और यहाँ पर लुकाकू वाले सिचुएशन से उसने यही चीज़ सीखी। इससे बढ़िया तो यह है कि कलेक्टिव पे जाते हैं, कोई झंझट ही नहीं है, कोई प्रेशर ही नहीं है और मीडिया पीछे पड़ेगी भी नहीं। इसी के साथ अगर हम दूसरे रीजन की बात करें तो वो यहाँ पर ये चीज़ साइड करते हैं कि देखो Raheem Sterling being an English player, तुमको पता है इंग्लिश मीडिया कितना ज़्यादा हाइप करती है, तो वो ये मान के चलते हैं कि इससे बड़े तो ये है कि हम रहीम स्टर्लिंग को ही अपना फोकल पॉइंट और मार्की साइनिंग दिखाएं। अब ये मार्की साइनिंग का स्टेटमेंट इसलिए कि देखो यार, अगर नए ओनर की बात करें तो उसको चाहिए एक स्टेटमेंट साइनिंग, और स्टेटमेंट साइनिंग के बेसिस पे अगर वो स्टर्लिंग को आगे कर दे, क्योंकि यार इंग्लिश मीडिया हाइप कर देगा, इंग्लिश इंग्लैंड नेशनल टीम का प्लेयर है, मैनचेस्टर सिटी से आया है, पहले भी चेल्सी में था, तो डेफिनेटली यहाँ पर आ, कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा एक हाइप है और उसको एक फेस बहुत आराम से बनाया जा सकता है। तो ये कहीं ना कहीं रीजंस थे and I can totally understand कि ठीक है रोनाल्डो के रिगार्डिंग सिचुएशन अभी कहीं से भी कन्वीनियंट तो बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन इसी के साथ यार ई एस पी एन के रॉब डॉसन ने ये चीज़ फिर मेंटेन करी और अपना स्टेटमेंट में इस चीज़ को एक रिवील किया कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे भी रोनाल्डो की रेस में सबसे पहले तो साला मेरे को ये समझ में नहीं आता कि ये रेस अभी तक है ही क्यों, ये क्यों है रेस, मतलब तभी मैं कह रहा हूँ ना कि यार सिचुएशन कंफ्यूजिंग भी है और at the same time embarrassing भी है। Me being a Ronaldo fan boy, मैं इसको हेजिटेट नहीं करूंगा मानने में कि ये this is not the ideal move from Cristiano Ronaldo team, क्योंकि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मेरे को बताऊं क्यों, क्योंकि अगर हम रॉड डॉसन के स्टेटमेंट की हम बात करें तो वो यहाँ पर ये मान के चलते हैं कि अभी भी एथलेटिको मैड्रिड और बायर्न म्यूनिख इस रेस में प्रेजेंट और पूरी तरीके से जिंदा है। खैर Atletico Madrid, if you are active member of this channel, तुमको फुटबॉल डेली के एपिसोड में मैंने दो बार मेंशन करा एथलेटिको मैड्रिड को कि ये भी एक क्लब है। एक बार मैंने एक बार न्यूज़ बताई थी और डेफिनेटली दूसरी बार मैंने यहाँ पर ओपिनियन भी तुमको बताया था। लेकिन सबसे पहले यार मैं एक चीज़ और बता देता हूँ कि अभी जब हम फ्रेंकी de Jong को बात करेंगे ना तो मैं एक तरीके से एक हिपोक्रेटिक फैन बेस को थोड़ा सा एड्रेस भी करूँगा। आ, मतलब शायद से मेरे लिए वो हिपोक्रेटिक हो सकता है, लेकिन आपके लिए डेफिनेटली वो सेंस बना सकते हैं। लेकिन वापस से जरा बीस पे आ जाते हैं। अब देखो, जब से रेस स्टार्ट हुई है ना, if there was a race, तब से मेरे को सिर्फ तीन ही क्लब के सबसे ज़्यादा चांसेस लगे हैं और आज भी मैं उसी पे स्टैंड करता हूँ। पहला क्लब आता है रियल मैड्रिड, उसका चांस लगा था, वो बाहर हो गए। उसके बाद दूसरा क्लब आता है पर बायर्न म्यूनिख। बायर्न म्यूनिख पूरे पब्लिकली जितनी देखो जिस तर, जिसका ओनर आके कह दे कि हमको नहीं चाहिए, प्रेसिडेंट आके कह दे कि हमको नहीं चाहिए, तो उसमें तो आप कुछ कर ही नहीं सकते। लेकिन अभी भी बायर्न के रिगार्डिंग मेरी एक ही थ्योरी है, वो ये है कि लेवेंडोव्स्की सेल होगा, उसके बाद सिचुएशन हमको क्लियर हो जाएगी। खैर तुम 90% मान के चलो कि बायर्न म्यूनिख रोनाल्डो के लिए नहीं जाएगी। और तीसरा क्लब है यहाँ पर चेल्सी। चेल्सी अभी तक बिल्कुल सीरियसली थी, लेकिन अब कहीं ना कहीं ऑफकोर्स वो बाहर हो गए हैं यहाँ पर रेस से। और चौथा तो यही था ऑप्शन कि ठीक है वो यूनाइ-, रोनाल्डो यूनाइटेड में ही रहेगा। हाउएवर रॉब डॉसन ने अपनी रिपोर्ट में इस चीज़ को मेंशन करा है कि यूनाइटेड में रोनाल्डो रहेगा, लेकिन अजीब बात यह है कि एक्चुअली में उसमें रीज़न ये बताया गया कि अगर कोई और सिचुएशन यहाँ पर और कोई क्लब एक सर्टेन ऑफर ना दे पाए। अब डेफिनेटली आप में से काफ़ी लोग डीमोटिवेटेड और यहाँ पर एक तरीके से ट्रेटर भी कह सकते हो कि यार एक ऐसा प्लेयर है क्रिस्टियानो रोनाल्डो से हम ये उम्मीद नहीं करते, लेकिन अभी हम वापस से उस चीज़ पर आएंगे। लेकिन इसी के साथ अगर देखो यार मेरे को लगता है कि ये ना आ, ये रेस ना, मतलब ये रेस नहीं है, ऐसा लगता है कि जो क्लब मना नहीं कर रहा ना वो ऑटोमेटिकली इस रेस में, क्योंकि अगर मैं एथलेटिको मैड्रिड की बात बताऊँ ना तो खुद देखो कि यार डिएगो सिमियोने ने एक्चुअली में अपने क्लब के हायरार्की को बता दिया कि देखो सीधी सी बात है, मेरे को राइट बैक चाहिए। यार फॉरवर्ड उन पर बहुत है, जाओ फेलिक्स है, एंटोन ग्रीजमैन है, मैथ्यूस कोना है, उसके बाद यहाँ पर एंजल कोरिया है, तो डेफिनेटली यार उनके फॉरवर्ड्स की भरमार है। और डेफिनेटली मेरे को ये भी लगता है कि एथलेटिको मैड्रिड का फैन बेस ही पर्टिकुलरली खुश शायद से नहीं होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो की साइनिंग, क्योंकि यार देखो अगर रोनाल्डो की हम बात करें तो सबसे ज़्यादा चौदह उसने एथलेटिको मैड्रिड को ही है, तो ऑफकोर्स टोटली अंडरस्टैंडेबल है कि अगर एथलेटिको मैड्रिड का फैन बेस रोनाल्डो की साइनिंग से खुश यहाँ पर क्यों नहीं होगा। लेकिन इसी के साथ यहाँ पर बात करते हैं अब थोड़ी सी रियल मैड्रिड से। तो रिसेंटली रियल मैड्रिड के जो लेरोय साने का एजेंट है ना, वो एक्चुअली में लुका योविक का भी एजेंट है। तो जब लुका योविक की ट्रांसफर की बात हो रही थी, नेगोशिएशन हो रही थी, तो उस टाइम रियल मैड्रिड उस मतलब लुका लेरोय साने का जो एजेंट है उसने रियल मैड्रिड को एक चांस दिया था कि वो लेरोय साने को एक्चुअली में साइन कर ले बायर्न म्यूनिख से इसी समर। अब ये चीज़ इंपॉर्टेंट इसलिए भी क्योंकि अगर हम रियल मैड्रिड की बात करें ना, तो खुद का ही फैन बेस एक्चुअली में ये क्वेश्चन खड़ा करता है कि यार दो सीनियर प्लेयर साइन कर रहे हैं तुमने। लेकिन मैं यहाँ पर इससे बिल्कुल डिफर करता हूँ। मेरे को लगता है कि मैं इस पॉइंट ऑफ टाइम पे टोटली सेटिस्फाइड हूँ और उसके पीछे दो रीज़न है। पहला रीज़न तो ये है कि हम दो प्लेयर्स की हम बात करें तो हम यहाँ पर चुआमेनी की बात करें, जब तक नहीं आया था तब तक पूरी दुनिया उसके पीछे थी, अब आ गया है तो कहीं ना कहीं हमको भूख और ज़्यादा की है, तो वो मेरे को थोड़ा सा खटक रहा है। हाँ ठीक है, मतलब पैसे हमने ज़्यादा पे करे हैं, बट जब पीएसजी रेस में होती है तो आप और कुछ नहीं कर सकते। और इस बार तो एक्चुअल में लिवरपूल भी थी। और इसी के साथ अगर हम दूसरे प्लेयर की बात करें तो रूडिगर, अब काफ़ी लोग यहाँ पर ये चीज़ भूल रहे हैं कि रूडिगर को हम एज अ फ्री एजेंट लेके आए हैं, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है कि रूडिगर को हम एज अ फ्री एजेंट ले आए हैं। और जो ट्रांजिशन हुआ है कि अब हम बैकलाइन अपनी ईडर मिलिटाओ, रूडिगर और डेविड अलाबा के खेलेंगे, ये भी अपने आप में मतलब ऊपर के लेवल की चीज़ है। और तीसरा रीज़न मेरे को सबसे बड़ा रीज़न यहाँ पर ये लगता है कि रियल मैड्रिड चैंपियन लीग जीती है भाई, लेट्स पुट सम फेथ और बिलीफ हम उसमें रख सकते हैं। अब लेरोय साने की डील पे अगर हम वापस आए ना, तो ये चीज़ एक्चुअली में मना हो चुकी है कि Real Madrid as of now इस चीज़ के बारे में नहीं सोची और ये अंडरस्टैंडेबल भी है क्योंकि देखो अभी तक मार्को असेंसियो की साइन को हमने सैंक्शन नहीं किया है, ईडन हज़ार्ड के लिए नया क्लब हम नहीं ढूंढ पाए। हाउएवर मुझे लगता है कि ईडन हज़ार्ड जिस फॉर्म पर है, जिस फॉर्म में है, जिस बॉडी शेप में है, उसको पूरा पूरा यहाँ पर मौका देना चाहिए। और खुद यहाँ पर कार्लो एंसेलोटी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस चीज़ को मना कर दिया है कि रियल मैड्रिड का जो समर ट्रांसफर विंडो है वो यहाँ पर ख़त्म हो चुका है, अगर यहाँ पर कोई प्रॉपर अपॉर्चुनिटी अराइज नहीं करती है। और तुम सच सच मानो मेरी बात को, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मेरे को लगता है कि मैड्रिड की टीम कंप्लीट है। येस, राइट बैक एक ऑप्शन है यहाँ पर हमको, मेरे को लगता है कि एक बैकअप पे जाना चाहिए, लेकिन तुमको पता है ट्रांसफर मार्केट में राइट बैक एक ऐसी चीज़ है जो कि अबंडेंस में नहीं है, अवेलेबल ज़्यादा नहीं है। और अगर अवेलेबल है तो कहीं ना कहीं रियल मैड्रिड दो बार सोचेगी कि हमारे पास लुकस वास्कस है और डैनी कार्वाहाल है, again champion league winning squad, versatility और कन्विक्शन, फिर ट्रांसफर फी, बहुत सारे फैक्टर्स आ जाते हैं जो कि इस चीज़ के अगेंस्ट स्टिम्बल करते हैं कि ठीक है इससे बढ़िया तो ये है कि अभी के लिए हम जाते नहीं है, जब जाएंगे जब हमारे पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आएगी कि हम मतलब छप्पर फाड़ साइनिंग करेंगे राइट बैक पे, आप चाहे वो हकीमी हो, ट्रेंट हो, काइल वॉकर हो, कुछ भी हो, या रीस जेम्स हो, कुछ भी हो। लेकिन इसी के साथ यार अब बात करते हैं थोड़ी सी तारीख पे तारीख की।
अब एम्बेरसिंग सिचुएशन पे बात कर लेते हैं। और सबसे पहले तो मेरे को देखो यार, मैं अपने एपिसोड्स में कॉल आउट करना ज़्यादा पसंद नहीं करता, चाहे वो किसी भी क्लब का फ़ैन बेस हो, चाहे वो अपने क्लब का फ़ैन बेस हो, और फ़ैन बेस के फ़ैन बेस के अंदर घुसकर भी किसी का भी सबसेक्शन हो। लेकिन देखो यार, मैं ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि व्हाट रोनाल्डो इज़ डूइंग वो बहुत सही है अपने आप में, वो वो मैं ये नहीं कह रहा, डेफिनेटली आइडियल सिचुएशन नहीं है। लेकिन जब कोई ये कहेगा ना कि यार रोनाल्डो चैंपियन लीग के लिए कितना मर रहा है, सैंतीस साल का बुड्ढा है, and definitely the toxic things, मेरे को गुस्सा इस चीज़ पे आता है जब एक फैन बेस या फिर एक पर्टिकुलर सेक्शन अपने ओपिनियन के नाम पे ये चीज़ तो कह देते हैं कि रोनाल्डो रोनाल्डो चैंपियन लीग के नाम पे बकचोदी काट रहा है, लेकिन वही चीज़ इस पे सवाल खड़ा नहीं करते कि कैसे फ्रेंकी de Jong पिछले दो महीने से यूनाइटेड का चूतिया काट रहा है सिर्फ चैंपियन लीग के गेम पे। And this is the sole reason क्यों मेरे को कभी कभार थोड़ा सा बुरा लगता है कि हम काफ़ी ज़्यादा हाइपर हैं अपने ओपिनियन बनाने में भी। अगर हम रिसेंट बात करें तो एथलेटिक ने इस चीज़ को कंफर्म कर दिया कि बार्सिलोना यूनाइटेड में एग्रीमेंट है, सब अच्छा चलता है, लेकिन उसके बाद अगेन ये बकचोदी आ जाती है कि ठीक है अभी de Jong अभी भी नहीं माना, एंड स्टिल सबसे पहले स्पोर्ट्स की बकचोदी वाली रिपोर्ट सारी आती है कि बैड लक है, ये है, और यहाँ पर अब ये रिपोर्ट्स आ रही है कि हाउएवर de Jong इस चीज़ के लिए तो मान गया कि ठीक है बार्सिलोना से बाहर ही जाने का रास्ता है, लेकिन वो भी तब जब मेरे को सत्रह मिलियन का पैसा मेरे को मिल जाएगा। लेकिन अब कहीं ना कहीं उसके एजेंट से चाहते हैं कि यहाँ पर Manchester united वो जगह ना हो बल्कि पीएसजी हो जाए या फिर एक्चुअली में चेल्सी हो जाए, और वो ट्राई कर रहे हैं कि और वेट कर रहे हैं कि यहाँ पर ये दोनों क्लब में से कोई बिडिंग वॉर में आए। मतलब हम चूतिए हैं क्या? हम दो महीने से इसके पीछे झक मरा रहे हैं, हम भाई हर एक चीज़ हम पैसा देने के लिए तैयार हैं, 85 मिलियन यूरोज हम देने के लिए तैयार हैं। बार्सिलोना को पता है कि Manchester united ने बिना किसी चू चपड़ के पैसे दे दिए हैं, ऑफर दे दिया है, और पक्की बात है कि de Jong de Jong के लिए मतलब यूनाइटेड के अलावा अगर ज़रूरत ना होती, क्योंकि एरिक टेन हैग इतना कन्विंस्ड है इस प्लेयर के लिए कि पीएसजी और चेल्सी एक्चुअली में इससे कम ऑफर करते, या फिर अगर ऑफर करते भी ना तो इतनी जल्दी नहीं आते जितनी जल्दी यूनाइटेड आ गई। अब आप में से काफ़ी लोग कहोगे कि यूनाइटेड तो आ, दो महीने से झक मारी है। भाई हम बार्सिलोना के साथ हमने कब का एग्रीमेंट कर लिया था और वो यहाँ पर हमेशा de Jong का ही पंगा था, तो वो मेरे को अजीब लगता है। यहाँ पर लोग चुप होते हैं कि ठीक है, वो यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं कि हाँ ठीक है de Jong को चैंपियंस लीग चाहिए तो ओके, समझ पा रहे हैं कि उसको कन्विंस करने में टाइम लग रहा है, but at the same time वो ये भूल जाते हैं कि de Jong से बहुत ऊपर की चीज़ है क्रिस्टियानो रोनाल्डो और उसको भी चैंपियंस लीग सेम चाहिए। अगेन मैं इस चीज़ को फिर से क्रिएट कर, बता देता हूँ कि I am not saying कि वो जो कर रहा है वो आइडियल है, I am just saying कि अगर वो गलत है देन ये भी एक सिचुएशन ऐसी जिस पे यूनाइटेड को भी थोड़ा खिसियाना चाहिए। और अगर at the end of the day अगर de Jong यूनाइटेड में आता है तो भाई मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ, लेकिन अगर नहीं आता ना तो I think हमको हमारा चूतिया कटा है, हमको उसको मानना पड़ेगा और हम हारे हुए ही माने जाएंगे, क्योंकि हम एक ऐसे प्लेयर को लेके आ रहे थे जो कि शुरू से लेके आखिर तक कभी मोटिवेटेड था ही नहीं हमारे लिए खेलने के लिए। उसके लिए साले पिचासी मिलियन भी दे रहे थे, दो महीने भी खराब कर दिए और उसके चक्कर में हम कोई अच्छा सा मिडफील्डर भी लेके नहीं आ पाए। So this is the problem. हाँ, एक अच्छी चीज़ ये है कि यूनाइटेड को एटलीस्ट अब ये अकल आ गई है कि ठीक है हम मलासिया की साइनिंग कर रहे हैं, एरिक्सन में ले आएंगे और लिसांड्रो मार्टिनेज की साइनिंग भी हमने कंप्लीट कर ली है। लेकिन इसी के साथ यार अब बात करते हैं थोड़ी सी आर्सेनल की। अब दिस पॉइंट ऑफ टाइम पर आर्सेनल ने अभी मैनचेस्टर सिटी से गैब्रियल हेजूस को यहाँ पर रिक्रूट किया है और इसी के साथ यहाँ पर आर्सेनल गैब्रियल हेजूस के एक टीममेट को वो और रिक्रूट करने वाले हैं और वो आता है यहाँ पर जिनचेंको। मैं थोड़ा सा सही बताऊं, जब मेरे को ये रिपोर्ट मिली तो मैं थोड़ा शॉक हुआ था कि एक्चुअली में सिटी अलाउ कर रही है, सैंक्शन कर रही है इस डील को, but this is how Pep Guardiola का सिस्टम वर्क करता है। अब वैसे तो यार देखो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर जिनचेंको के जाने की बात करें तो सिटी ऑलरेडी कुकुरेला को राउंड अप कर चुकी है, शॉर्टलिस्ट कर चुकी है। It's a matter of days, matter of weeks जब यहाँ पर कुकुरेला सिटी का प्लेयर होगा। अगर आर्सेनल के पर्सपेक्टिव से बात करें तो हमको बहुत टाइम से पता है कि यार किरन टियर्नी का वो काफ़ी टाइम से उसकी एक वर्सेटैलिटी, उसका एक ऑल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं, क्योंकि उसकी इंजरी प्रोन, थोड़ा सा प्लेयर इंजरी प्रोन तो है और वो बहुत इंपॉर्टेंट भी है। लिसांड्रो मार्टिनेज की रेस में आए थे, वहां हार गए, तो डेफिनेटली यहाँ पर आर्सेनल जिनचेंको को प्लेयर लेके आ रही है। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि मिकेल आर्टेटा और जिनचेंको ऑलरेडी पहले खेल चुके हैं एक साथ। जिनचेंको अपने अगर नेशनल टीम की बात करें तो मिडफील्ड में खेला हुआ है, लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से मेजोरिटी ऑफ द टाइम वो क्लब फुटबॉल खेला हुआ है वो है उसकी लेफ्ट बैक पोजीशन, और आर्सेनल में उसका यूज काफ़ी अच्छा हो सकता है। पैसों की बात करें तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पर अगर एथलेटिक की रिपोर्ट्स के माने तो पैसा अभी भी रिवील नहीं हुआ है कि आर्सेनल कितना देने के लिए तैयार है और मैनचेस्टर सिटी एटलीस्ट कितना वो ऑफर होगा जहां पर वो ऑफर को कंसिडर भी करेगी और नेगोशिएशंस में एंटर करेगी। तो ये देखने वाली बात है। बाकी that's it for this episode guys. I hope आपको एपिसोड पसंद आया हो। एपिसोड पसंद आया तो एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इस तरह फुटबॉल से एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल पर मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tune, stay safe and I will see you in the next episode.